नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू analytics. तो bpsc ने 68th कंबाइंड का जो ये नोटिफिकेशन है, ठीक है, आज इसका फॉर्म भरने का लास्ट डेट था, बस इस डेट को आगे एक्सटेंड कर दिया गया है, 30 दिसंबर तक डेट को एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है। और इस जो सिक्सटी एट्थ का जो एग्जाम होने वाला था उसमें काफ़ी बड़ा बदलाव लाया गया। बदलाव जो है मीन्स की प्री में और मेंस, जो प्री मेंस होता था दोनों में काफ़ी पूरा पूरा का पूरा ही चेंज कर दिया गया, जितना पैटर्न था सारा चेंज चेंज कर दिया गया। पैटर्न में ये एक पूरा कि जो जैसे डेढ़ सौ क्वेश्चन जो आता था पहले उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होता था, ठीक है। फॉर्म भरते टाइम जो सबसे फीडबैक लिया गया था इसमें से सबसे ज़्यादा जो फीडबैक था ये पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन पे नेगेटिव मार्किंग लगाने का था, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग रीजन ये था कि इस बार का कटअप काफ़ी ज़्यादा हाई चला गया था, ठीक है। कुछ लोग तुक्का के कारण या किन्हीं का भी अगर हो जा रहा है या नहीं हो रहा, बाय द किन्हीं का लक फैक्टर है उस उसके कारण लक फैक्टर इसमें भी हो सकता है किन्हीं का अगर एक सही हो गया तो, ठीक है। तो वन बाई फोर्थ जो था उसके लागू किया गया पूरे ऑल ओवर डेढ़ सौ क्वेश्चन पे ये पैटर्न रहेगा, ठीक है। अब मेंस का देखते हैं अगर, तो मेंस में जो है, ठीक है, अगर मेंस में देखते हो तो मेंस में जो चेंजिंग आया है, मेंस में काफ़ी बड़ा चेंजिंग आया है। ये आपका जो सब्जेक्ट में पूरा जिस, ठीक है, जैसे हिंदी है तो हिंदी में आपका पासिंग मार्क्स रखा गया, G S one G S two same है एज पर जैसे था पहले उसे उसी तरह से। एक नया जो ऐड किया गया ये है एसे पेपर एक, ठीक है, एसे पेपर को एक ऐड किया गया जो कि तीन सौ अंक होगा, तीन घंटे का पेपर ये होगा, ठीक है। यहाँ पे जो ऑप्शनल सब्जेक्ट था इसे रिप्लेस करके यहाँ पे निबंध ला दिया गया, ठीक है, एसे पेपर। उसके बाद जो आपका पहले से ऑप्शनल सब्जेक्ट था, ठीक है, जिनका भी जैसे भी जो ऑप्शनल सब्जेक्ट था उसको एमसीक्यू बना दिया गया, ठीक है, मीन्स कि ऑब्जेक्टिव बना दिया गया, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन रहेगा जिसमें सिर्फ आपको जो पासिंग परसेंटेज मार्क्स रहेगा थर्टी परसेंट, ठीक है, थर्टी परसेंट जो पासिंग मार्क्स रहेगा वही ऑब्टेन करना है, लाना है। और इसका जो नंबर होगा, इसका जो मार्क्स ऐड नहीं होगा, ठीक है, जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो ऐड नहीं होगा, फाइनल जो मेरिट लिस्ट बनेगा उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे इनके लिए एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक हो जाएगा इनके इनके लिए, जिनका ऑप्शनल जो सब्जेक्ट होगा जिसमें वो कर सकते थे अच्छा, तो उनके लिए ये बैड न्यूज़ है, ठीक है, कि वो उनका ऑप्शनल अच्छा था परंतु परंतु उसका जो उनका जो मार्क्स है ये मेरिट लिस्ट में ऐड नहीं होगा, ठीक है। अब उनके उनको एक नया सब्जेक्ट प्रिपेयर करना पड़ा जो कि ऐसे पेपर है और ये सभी के लिए है, ठीक है। और जिनका ये पेपर अच्छा होगा, जैसे लोग जो जैसे आगे जो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जो भी कर रहे होंगे, ठीक है, या जो पहले इनका ऐसे राइटिंग वगैरह अच्छा होगा तो उसमें ये इनके लिए गुड न्यूज है, ठीक है। उसके बाद बाकी का जो पैटर्न हुई उसी उसी तरह से। उसके बाद जो डेट है ये तीस तारीख तक एक्सटेंड कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद नीचे एक लाइन और नोट में किया गया, पेमेंट करने एवं एप्लीकेशन सबमिट सबमिशन किए जाने के बाद भी अभ्यर्थी स्वयं द्वारा की गई प्रविष्टि को पुनः एडिट कर सकते हैं, जिसके लिए आवेदन भरने के अंतिम निर्धारित तिथि के बाद दिनांक दस एक दो हज़ार तेईस तक का समय दिया गया, ठीक है। जिनका एप्लीकेशन सबमिशन भी हो गया, कुछ गलत हो गया है, तो वो दस जनवरी दो हज़ार तेईस तक वापस से लॉगिन करके वो एडिट कर सकते हैं, ठीक है। और फॉर्म भरने का जो डेट है वो से तीस दिसंबर तक ये एक्सटेंड कर दिया गया है।
उसके बाद जो ये है लाइन अठारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को सिक्सटी एट कंबाइंड का जो नोटिफिकेशन जो आया था, ठीक है, जो जो भी एडवर्टीजमेंट आया था को हद तक संशोधित समझा जाएगा, विज्ञापन की अन्य सभी निर्देश एवं शर्त पूर्ववत रहेगी। बाकी सारा जो टर्म एंड कंडीशन है वही रहेगा, ठीक है। बस मेंस में जो है आपका ये ऑप्शनल के साथ यहाँ पे हटा दिया गया। ऑप्शनल में आपको बस ये एमसीक्यू कर दिया गया, ऑब्जेक्टिव सारा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेगा, एक भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं रहेगा, सिर्फ उसे पासिंग लाना है आपको और उसका नंबर ऐड नहीं होगा। यहाँ से चेंज होगा, जो ऐसे ऐड हुआ यहाँ पे मेन पेपर आपका हो गया G S one, G S two और ये एसे पेपर, और हिंदी तो पासिंग मार्क्स रखा गया इसे भी, ठीक है। हिंदी ऑब्जेक्टिव नहीं है, जिसमें ऑब्जेक्टिव है सिर्फ ये ऑप्शनल सब्जेक्ट, सिर्फ वही एक ही पेपर है जो ऑप्शनल सब्जेक्ट, इसे ऑब्जेक्टिव रखा गया बस मेंस में। हिंदी आपको सब्जेक्टिव रहेगा, जी एस वन सब्जेक्टिव रहेगा, ये भी सब्जेक्टिव रहेगा, ऐसे भी सब्जेक्टिव रहेगा, बाकी चार का चार ही पेपर जो है ये रहेगा आपका सब्जेक्टिव, ठीक है। मीन्स कि आपको पूरा लिखना है उसमें, ठीक है। और ये प्री में जो है आपका पूरा डेढ़ सौ नंबर पे क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन पे आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा। मीन्स कि अगर आपका चार गलत हो गया है तो एक सही का नंबर, ठीक है, एक जो राइट होगा उसका नंबर आपका डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है, एक राइट का नंबर अगर चार रॉन्ग हुआ है तो, ठीक है। ये पैटर्न अब चेंज हो गया। सो आगे के लिए जो भी है सिक्सटी सेवन का, अब इसके अकॉर्डिंग अपना ऑप्शनल का जिनका भी अच्छा था वो एशे पे अपना ध्यान देंगे, ठीक है। देखिए आगे आगे अब क्या करता है, सिक्सटी एट का जो नया पैटर्न अभी ये यहाँ तक आया है चेंजिंग होकर के, ठीक है। ये जो भी रीजन था स्केलिंग एंड नॉर्मलाइजेशन को।